दोस्तों, आजकल इंस्टेंट पर्सनल लोन एप्लीकेशंस का क्रेज बहुत ज़्यादा है। बहुत सारे लोग बैंक ना जाकर चाहते हैं कि वो इंस्टेंट पर्सनल लोन एप्लीकेशंस के जरिए लोन ले ले, क्योंकि घर बैठे-बैठे आपको यहाँ पे लोन मिल जाता है। लेकिन क्या आपको आज की डेट में इंस्टेंट पर्सनल लोन एप्लीकेशन से लोन लेना चाहिए? इसके क्या फायदे हैं, इसके क्या नुकसान है, आज इस video में हम पूरी विस्तार से इंस्टेंट पर्सनल लोन एप्लीकेशंस के बारे में बात करने वाले हैं। I hope आप इस video को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं अभिनव स्वागत करता हूं आप सभी को हमारे चैनल Chalo Seekho में। आइए जानते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि इंस्टेंट पर्सनल लोन एप्लीकेशंस का क्रेज आज की डेट में इतना क्यों है। वो इसलिए है क्योंकि आज की डेट में अगर आपको लोन चाहिए और अगर आप बैंक जाना चाहते हो, वहां से अगर आप लोन लेना चाहते हो, तो वहां पर आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन करने होंगे। उसके अलावा आपको बहुत इजीली वहां से लोन नहीं मिल पाता है और अगर भी आपको बैंक से लोन मिलता है तो बहुत ही ज्यादा मुश्किल से मिलता है। लेकिन इंस्टेंट पर्सनल लोन एप्लीकेशन में होता क्या है कि आप घर बैठे-बैठे बहुत ही कम डॉक्यूमेंटेशन में लोन पा सकते हो। तो आप लोन के लिए बहुत इजीली अप्लाई भी कर पाते हो, साथ ही साथ लोन इंस्टेंटली डिसबर्स हो भी जाता है। तो ये इसका पहला फायदा भी है। इंस्टेंट पर्सनल लोन एप्लीकेशंस का दूसरा फायदा यह है कि यह आपको क्रेडिट स्कोर बिल्ड करने में मदद करता है। मान लो अभी आपके पास कोई क्रेडिट स्कोर नहीं है, आप क्रेडिट लाइन में नए हो, आप क्रेडिट स्कोर बिल्ड करना चाहते हो, तो इंस्टेंट पर्सनल लोन एप्लीकेशंस की मदद से आपको इजीली लोन मिल जाता है। और जब आप टाइमली रिपेमेंट करते रहोगे तो आपका क्रेडिट स्कोर भी बिल्ड होता रहेगा। यानी कि इंस्टेंट पर्सनल लोन एप्लीकेशंस की मदद से आप अपनी क्रेडिट हिस्ट्री बिल्ड कर सकते हो। वंस आपका क्रेडिट स्कोर बिल्ड हो गया तो आप आने वाले समय में ज्यादा अमाउंट का लोन भी ले सकते हो, साथ ही साथ आपको बैंक से भी इजीली लोन मिल जाता है। ऐसी ही एक लोन एप्लीकेशन है जिसका नाम है RupeeRedee, जो आरबीआई के द्वारा रजिस्टर्ड एनबीएफसी से आपको लोन प्रोवाइड करती है। यहां आपको दो हजार रुपए से पच्चीस हजार रुपए तक लोन मिलता है, वो भी बहुत ही कम डॉक्यूमेंटेशन में, और आपको अप्रूवल भी बहुत ही जल्द मिल जाती है। लोन डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में डिसबर्स होता है। चाहे आपको पर्सनल रिक्वायरमेंट हो, मेडिकल इमरजेंसी हो, किसी को गिफ्ट करना हो, शादी में पैसों की जरूरत है, कोई भी रिक्वायरमेंट हो आपकी, आप यहां से लोन ले सकते हो। आप इस ऐप को डायरेक्टली प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिया है। ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको गेट फर्स्ट लोन पे क्लिक कर देना है। फिर आपको phone number, email ID, monthly income, ये सारी डिटेल्स फिलअप करने के बाद रजिस्टर कर देना है। फिर आपको आपकी बैंक डिटेल्स डालनी है जहां पे लोन डिसबर्स होगा। इनकी एक डेडिकेटेड कस्टमर सपोर्ट टीम भी है, तो इनकेस आपको किसी भी तरीके की हेल्प चाहिए तो आप इनसे डायरेक्टली बात कर सकते हो। उसके बाद आपको लोन अमाउंट और टेन्योर चूज करना पड़ेगा, तो आपको कितना रिपेमेंट करना है, कितना इंटरेस्ट आपको देना पड़ेगा वहां पे शो करेगा। उसके बाद आपको एक्सेप्ट कर देना है, तो तुरंत ही लोन आपके बैंक अकाउंट में डिसबर्स हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इंस्टेंट पर्सनल लोन एप्लीकेशंस के डिसएडवांटेजेस के बारे में। Number one, instant personal loan applications तुरंत आपको लोन दे देती है और कुछ कुछ इंस्टेंट पर्सनल लोन एप्लीकेशंस ऐसी होती है जहां पे आपको इंटरेस्ट रेट ज्यादा देना पड़ता है। तो आपको पहले यह सोचना पड़ेगा कि क्या आपको सच में लोन की रिक्वायरमेंट है या फिर नहीं। नंबर टू, अगर आप गलती से भी किसी ऐसे इंस्टेंट पर्सनल लोन ऐप को अपने फोन पे इंस्टॉल कर देते हो जो आरबीआई के द्वारा रेगुलेटेड नहीं है और अप्रूव्ड नहीं है, तो होता क्या है कि वो सारी ऐप्स आपके फोन के डेटा का एक्सेस ले लेती है और बाद में वो आपके सारे डेटा का गलत फायदा उठाती है। इसलिए आप हमेशा आरबीआई के द्वारा रजिस्टर्ड ऐप से ही लोन लीजिए, जैसे कि RupeeRedee. नंबर थ्री, अगर आप कोई भी instant personal loan application से लोन लेते हो और बाद में अगर आप रीपेमेंट नहीं करते हो तो आपका क्रेडिट स्कोर बहुत ही ज्यादा नीचे जाता है। हालांकि ये सभी लोन के साथ है, बैंकों में भी ऐसा होता है, अगर आप बैंक से लोन लेते हो और अगर आप सही समय पर रीपेमेंट नहीं करते हो तो आपका क्रेडिट स्कोर बहुत ही ज्यादा नीचे जाता है। लेकिन अगर आप instant personal loan application से लोन लेते हो और सही समय पर रीपेमेंट नहीं करते हो तो यहां पर चांस बहुत ज्यादा होता है कि आपका क्रेडिट स्कोर बहुत ही जल्द नीचे जाएगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि आरबीआई की नई गाइडलाइन के अनुसार इस समय पर instant personal loan application से लोन लेना काफी ज्यादा आसान भी हो चुका है और बहुत ज्यादा सेफ भी हो चुका है। जैसे कि अब फोन के डेटा को एक्सेस करने से पहले सारी लोन एप्लीकेशंस को पहले यूजर की परमिशन लेनी पड़ेगी और वो जो डेटा है वो सिर्फ लोन प्रोवाइड करने के लिए ही इस्तेमाल किया जाएगा। आज की डेट में अगर आप कोई भी ऐप से लोन लेना चाहते हो तो सारी लोन कंपनियों को पहले इंटरेस्ट रेट और सारे चार्जेस के बारे में ट्रांसपेरेंसी के साथ यूजर्स को बताना पड़ेगा। किसी भी कस्टमर को लोन सैंक्शन करने से पहले एनबीएफसी या फिर बैंक्स को पहले एक केस स्टेटमेंट प्रोवाइड करना पड़ेगा सारे कस्टमर्स को, जहां पे लोन के बारे में सब कुछ क्लियरली लिखा गया होगा। अब पहले अगर आप instant personal loan application से लोन लेते थे और अगर आप सही समय पर रीपेमेंट नहीं करते थे तो वो आपको हैरास करते थे, यानी कि आपके फोन में जितने भी कॉन्टैक्ट्स है वो सभी को कॉल करते थे और उनको धमकाने की कोशिश करते थे। लेकिन इस समय पर आरबीआई की नई गाइडलाइन के अनुसार वो ऐसा नहीं कर सकते हैं, यानी कि आपको एक कूलिंग पीरियड दिया जाएगा जिसके अंदर आपको रिपेमेंट करना है और हैरासमेंट की बात इस समय पर बिल्कुल भी नहीं उठने वाली है। तो इन सब रीजंस की वजह से instant personal loan application से लोन लेना इस समय पर बहुत ज्यादा आसान हो चुका है और सेफ भी हो चुका है। लेकिन मैं दोबारा यह भी कहना चाहता हूं कि अगर आप कोई भी instant personal loan application से लोन लेते हो, सबसे पहले आपको देखना है कि वो आरबीआई के द्वारा रजिस्टर्ड है या फिर नहीं है, और उससे भी पहले आपको यह देखना है कि आपको सच में लोन की रिक्वायरमेंट है या फिर नहीं। तो फिलहाल यही पूरी कहानी है instant personal loan applications के बारे में। I hope आपको इस video से जरूर पता चला है कि instant personal loan application से आपको लोन लेना चाहिए या फिर नहीं। अगर आपको ये video अच्छी लगी तो आप इस video को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें। अगर आपको फाइनेंस से रिलेटेड, अर्निंग से रिलेटेड वीडियोस देखना पसंद है तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आप सभी के सामने लाता रहता हूं। अगर आपको कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक चाहिए नीचे कमेंट सेक्शन पे जरूर बताएगा, मैं उसके ऊपर जरूर एक video बनाऊंगा। मिलता हूं अगली video में एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। फिलहाल के लिए video में इतना ही। देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।